आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
देखो दोस्तों, क्वेश्चन में क्या दे रखा है कि bright colours exhibited by spider's web expose to sunlight are due to. देखो दोस्तों, हमारा अगर कोई spider's web जो वेब जो होता है, ये अगर हमारा सनलाइट के अंदर हम इसको एक्सपोज करें तो ये क्या करता है, ये एकदम ब्राइट दिखने लगता है। इसके अंदर से कुछ, अ, रेनबो टाइप्स कलर भी दिखने लगते हैं। जो स्ट्रिंग्स होते हैं वो एकदम ब्राइट हो जाते हैं और लाइट रिफ्लेक्ट करने लग जाते हैं। तो ये फेनोमेना क्यों होता है? ये फेनोमेना दोस्तों होता है DIFFRACTION की वजह से, ठीक है। अब देखो, पहले देख लेते हैं कि DIFFRACTION होता क्या है, ठीक है। देखो, अगर हमारा कोई light source lambda light, lambda wavelength का यहाँ से मूव कर रहा हो और उसको हम एक स्लिट से पास करवाए, जो स्लिट का जो बीच का जो डिस्टेंस है वो अगर हमारा लैम्डा के कंपेरेबल हो, ठीक है, दोनों एक ही ऑर्डर के अगर हो, तो ये लाइट क्या करेगी, बेंड कर जाएगी, ठीक है। तो ये जो बेंडिंग ऑफ लाइट होती है इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम DIFFRACTION कहते हैं, ठीक है। इस DIFFRACTION की वजह से क्या होता है, जब लाइट ये, अ, इस वेब में से पास करती है तो इसके थिन नेचर की वजह से क्या होता है, उसके अंदर DIFFRACTION काम करता है। तो ये DIFFRACTION की वजह से ये जो लाइट रहता है ये डिफ्रैक्ट होके क्या करता है, ब्राइट कलर स्प्रेड करता है। इसलिए हमें spider's web क्या, क्या दिखता है, सिर्फ वाइट ब्राइट दिखता है, चमकीला चमकीला सा दिखता है, ठीक है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।